नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय नमः। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, ये 40-45 सेकंड मेरे अनुभव का। साथियों, इन आंखों से अपन सारी दुनिया को देख सकते हैं, लेकिन स्वयं को नहीं देख सकते। यदि स्वयं को देखना हो तो दर्पण चाहिए। इन आंखों से चराचर जगत को अपन देख सकते हैं, लेकिन स्वयं को नहीं। और स्वयं को देखना होगा तो दर्पण की जरूरत पड़ेगी। ठीक इसी प्रकार अपने भीतर में विराजमान उस परमानंद, परम सुख, परम शांति, परमेश्वर ईश्वर का अनुभव करना चाहते तो वो ज्ञान रूपी दर्पण चाहिए, और ज्ञान रूपी दर्पण गुरु महाराज जी की दया से मिलता है। ओम नमो नारायण। प्रिय दर्शकों, मित्रों और साथियों, बात करते हैं 22 जुलाई 2022 के राशिफल और पंचांग। राशिफल पे आऊं उससे पहले आज का पंचांग। श्रावण कृष्ण पक्ष की नवमी, विक्रम संवत दो हजार उनासी, श्रावण मास की सात प्रविष्टि, सक्षम उन्नीस चौवालीस, आषाढ़ इकतीस, तदनुसार शुक्रवार 22 जुलाई 2022। सूर्यकालीन तिथि नवमी, तिथि का समाप्ति काल सुबह नौ बजकर बत्तीस मिनट, अगली तिथि दशमी होगी। सूर्यकालीन योग शूल योग है, योग का समाप्ति काल दोपहर बारह बजकर इकतीस मिनट, अगला योग योग होगा वो गंड होगा। सूर्यकालीन करण गर करण है, करण का समाप्ति काल सुबह नौ बजकर बत्तीस मिनट, अगला करण वणिज होगा। सूर्यकालीन नक्षत्र भरणी नक्षत्र है, नक्षत्र स्वामी शुक्र है, नक्षत्र का जो समाप्ति काल है शाम को चार बजकर पच्चीस मिनट, अगला नक्षत्र कृतिका होगा, नक्षत्र स्वामी सूर्य। शुक्र और सूर्य के नक्षत्रों में चंद्रदेव का संचरण है और चंद्रदेव मेष राशि में संचरण कर रहे हैं। और श्रावण की आज नवमी है और आज के दिन प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रावण के इस महीने में ब्रह्म मुहूर्त में नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धापूर्वक श्रद्धापूर्वक त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धिनम उर्वा रुक्मिम बंधनात् मृत्यु मुमुक्षमामृतात् इस मंत्र का जाप करते हुए भगवान शिव के शिवलिंग पर नीले आग के पुष्प अर्पित करते हैं तो कष्ट और परेशानी से छुटकारा मिलेगा। ये अद्भुत है, नीले आग और चमेली पे पुष्प मिल जाए तब भी सोने में सुहागा, अद्भुत है। शुक्रवार का दिन है, आज का महा उपाय। और आज के दिन ओम दीपताय नमः, ओम दीपताय नमः इस मंत्र का जाप करते हुए महादेव के श्री चरणों में श्रद्धानुसार मोगरे के पुष्प अर्पित करते हैं तो सारा दिन खुशियों से बीतेगा। शुक्रवार के दिन मां पार्वती चरणों में लाल चूड़ियां भेंट करने से पारिवारिक कलह से छुटकारा मिलेगा, दाम्पत्य सुख में वृद्धि होगी। साथ ही आज पूजन के बाद बूंदी, घी, चुटकी पर हल्दी को मिलाकर अनामिका उंगली से कंठ, भाल और नाभि पे लगाएगा। एक बूंद घी में एक चुटकी के ऊपर हल्दी, थोड़ा सा घी में, और उस उससे तिलक कंठ पे करिएगा, बड़ा शुभ रहेगा। यदि प्रयासों के बावजूद कारोबार में धन लाभ नहीं हो रहा तो आज के दिन गोदली वेला में माँ लक्ष्मी के मंदिर में चौमुखा घी का दीपक जलाइए और अपने घर आकर तुलसी के सामने, तुलसी के पौधे के सामने शुद्ध देसी घी का दीपक जलाइए और शुद्ध आसन पर बैठकर श्रद्धानुसार या फिर ग्यारह माला ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमो इस मंत्र की जाप करिएगा, कष्ट और परेशान से छुटकारा मिलेगा। नमन माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करना, धन की कृपा प्राप्ति चाहिए तो आज का दिन बड़ा शुभ है। सूर्य उदय से ठीक बारह मिनट बाद और सूर्यास्त से ठीक बारह मिनट बाद भगवान श्री हरि विष्णु के मंदिर में शुद्ध देसी घी के ग्यारह दीपक जलाइए और श्रद्धापूर्वक शुद्ध आसन पर बैठकर विष्णु सहस्त्रनामावली का एक पाठ कर लीजिएगा, कष्ट और परेशानी छूट गए। हर शुक्रवार को करिए और साल भर करके तो देखिए, माँ लक्ष्मी की अपार कृपा आप पर बरसेगी। नमनन बात करते ग्रह योगागो की प्रातःकालीन लगन कर्क लगन, कर्क राशि में सूर्य देव और बुध देव, मेष राशि में चंद्रदेव, मंगल देव, राहु देव, मीन राशि में बृहस्पति देव, मिथुन राशि में शुक्रदेव, मकर राशि में शनिदेव और तुला राशि में केतु देव। है ग्रहों का संचरण। इन्हीं आधार पर मैंने आज का राशिफल लिखा है। आज का जो अभिजीत मुहूर्त है दोपहर बारह बजे से लेकर दोपहर बारह बजकर पचपन मिनट, अवधि पचपन मिनट, और ये पचपन मिनट आज के दिन कोई भी शुभ कार्य करने के लिए सबसे उत्तम मुहूर्त। कोई भी नया शुभ कार्य जिस कार्य में चिरकाल तक लाभ लेना हो उसे अभिजीत मुहूर्त में करिए, और अभिजीत मुहूर्त भगवान श्री हरि को बहुत प्रिय है। दर्शकों और मित्रों और साथियों, आज के चौगड़िया यानी लाभ का, अमृत का, शुभ का चौगड़िया सुबह सात बजकर उन्नीस मिनट से लेकर नौ बजकर दो मिनट तक सुबह प्रातःकालीन जो चौगड़िया है वो लाभ का चौगड़िया है। नौ बजकर दो मिनट से लेकर सुबह दस बजकर पैंतालीस मिनट अमृत का चौगड़िया है और दोपहर बारह बजकर सत्ताईस मिनट से लेकर दोपहर दो बजकर दस मिनट तक शुभ का चौगड़िया है। शुभ कार्य संपन्न कर सकता है इस समय में। और बात करेंगे आज के राहु काल की। आज का राहु काल प्रातः साढ़े दस बजे लेकर बारह बजे तक, और राहु काल के दौरान शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया। सलाह मेरी मर्जी आप। यात्रा उत्तर दिशा की उत्तम मानी गई है। और आज के दिन यात्रा पे जाने जाने से पहले मीठा दही खाकर यात्रा पे जाएंगे तो कष्ट और परेशान से छुटकारा मिलेगा। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, समय, साधन, परिस्थितियां और काल में बहुत परिवर्तन आया है। आप किसी भी दिशा में यात्रा करें, किसी भी दिशा में यात्रा करें, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जब घर से बाहर निकलें सात कदम उत्तर दिशा की ओर जाइए। इष्ट देवता, कुल देवता, पितृ देवता का ध्यान करते हुए मंगलमय यात्रा की कामना के साथ राइट टर्न लीजिए, कष्ट और परेशानी से छुटकारा मिल जाए। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, 22 जुलाई आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो मेरी ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनिदेव के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। 22 जुलाई आपका जन्मदिन, दो और दो को जोड़ेंगे तो चार होगा, यानी जिनका जन्म 22 जुलाई को है उनका मूलांक चार होगा और उनके जीवन में अंक चार का कहीं न कहीं वजूद जरूर होगा। और मूलांक चार का स्वामी ग्रह देवता राहु देवता है और मूलांक चार पर राहु देवता का प्रभाव होने के कारण आप एक अद्भुत व्यक्तित्व के स्वामी होंगे। आप सहजतापूर्वक बहुत जल्दी में किसी से मित्रता नहीं करते, लेकिन एक बार आपकी मित्रता हो जाए तो आप बहुत अच्छे मित्र साबित होते हैं। आपके इस व्यक्तित्व को आसानी से समझना हर किसी के लिए संभव नहीं। आपका जीवन उतार चढ़ाव से भरा रहता है। जीवन में आप एकाग्र सफलता और एकाग्र असफलता प्राप्त करते हैं। स्वतंत्र विचारधारा आपका, और आपका जो विचारधारा है वो सामान्य लोगों से बहुत अलग है, बहुत भिन्न है। आप हर क्षण हर पल अपने कामों में कामों में नवीनता लाने का प्रयास करते हैं। आप एक अच्छे anchor, art director, media manager, राजनीतिक प्रबंधक, एडवर्टाइजिंग उपदेशक के क्षेत्र में विशेष सफलता हासिल कर सकते हैं। कला, संगीत, लेखन, गायन, वादन में बहुत आगे जा सकते हैं। आप अपने तरीकों से काम करते हैं। हाई रिस्क लेने वाले व्यवसाय जैसे शेयर मार्केट में भी आप जा सकते हैं। ये आपके बारे में कुछ जानकारियां। 22 जुलाई आपका जन्मदिन या शादी की सालगिरह, तो ये उपाय वर्ष भर आपको लाभ और सफलता देगा। शादी की सालगिरह तो पति पत्नी दोनों इस उपाय को करें, और यदि आपका जन्मदिन खुद इस उपाय को करें। आज प्रातःकाल नित्य कर्म से निवृत्त हो या आज प्रातःकाल स्नान से पूर्व मिट्टी के पात्र में थोड़ा सा दही लीजिए। ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात्। शिव गायत्री का 27 बार जाप करिए। तत्पश्चात ओम लंग लक्ष्मय नमः इस मंत्र का 27 बार जाप करिए। जाप करने के बाद ये पूरा दही अपने शरीर पर मल दीजिए। दही, दही को शरीर पर मलने के बाद तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात् इस मंत्र का जाप करते हुए स्नान कर लें। तत्पश्चात श्रद्धानुसार दही, नहाने के बाद श्रद्धानुसार दही 9 वर्ष की कम आयु की कन्याओं को दान में दीजिएगा। दान में देने के बाद पुनः आप शिव मंदिर जाए, हर हर महादेव का जाप करते हुए भगवान शिव के शिवलिंग पर दही से अभिषेक करें। हर शुक्रवार को करें, साल भर करें, समस्या आपके पास नहीं आएगी। नमो नारायण। और बात करते हैं आपके ज्योतिषी सूत्रों की। आज दसम भाव की बात करूंगा, क्योंकि दसम भाव आपका कर्म स्थान है, आपका कामकाज है, आपकी नौकरी है, आपकी कार्यशैली भी है और आपका स्टेटस भी है। यदि दसम भाव में मंगल देव और बुध देव एक साथ विराजमान हो जाए ना, तो बहुत शुभ फल प्रदान करते हैं, क्योंकि मंगल देव शास्त्र के प्रतीक है और बुध देव बुद्धि का प्रतीक है। और दसम भाव, भाव आपके यश, मान सम्मान, कीर्ति से भी संबंध रखता है और सरकार से भी संबंध रखता है। दसम भाव में मंगलदेव और बुधदेव एक साथ बैठे होने से सुयश में वृद्धि होती है, सरकार से लाभ मिलता है। ऐसा व्यक्ति अपनी विवेक, अपनी बुद्धि के बल पर सम्मानित और सफलता हासिल करता है और बहुत बड़े बड़े पुरस्कार प्राप्त करता है, ऐसा देखा गया है। सामान्य घर में जन्म लेने के बावजूद भी यश नाम कीर्ति पूरे संसार में फैलती है। जरा देखिएगा। ओम नमो नारायण। और बात करते हैं आपकी राशिफल की, और ये राशिफल आपकी चंद्र राशि, आपके नाम राशि पर आधारित है। राशिफल पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए भी, और बच्चों के लिए भी, और बुजुर्गों के लिए। और सबसे पहले मेष राशि, लगन भाव में चंद्रमा, मन प्रफुल्लित और प्रसन्नचित, सफलता का दिन है, लगन का चंद्रमा अच्छा फल देता है। ग्रह गोचर अनुकूल है क्योंकि शुक्र और सूर्य के नक्षत्रों में चंद्रमा का संचरण है। कानूनी समस्या का समाधान होगा, हर क्षेत्र में सफलता मिलेगी, धन लाभ मिलेगा, स्वजनों से सहयोग मिलेगा, राजनीतिक और सामाजिक वर्चस्व में वृद्धि होगी, आपके अधिकारों में भी वृद्धि होगी। आप युवा और विद्यार्थी हैं, शिक्षा, कैरियर, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय में अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, मन प्रसन्न रहेगा, नए कार्य और मन आकर्षित होगा। शिक्षा के क्षेत्र में कुछ अच्छा करने का मौका मिलेगा और कारोबार में प्रयास सार्थक सिद्ध होंगे। क्या करें, नवीन कार्य को आगे बढ़ाने के लिए आज का दिन बड़ा शुभ है, आप पूंजी निवेश कर सकते हैं। क्या ना करें, यदि कार्य साझेदारी में तो मन मुटाव ना करें। शुभ अंक एक, शुभ रंग लाल, भाग्य आपके पक्ष में 80% लाभ का संकेत दे रहा है। मेष राशि वालों, लाल वस्त्र में श्रद्धानुसार अनुसार या 800 ग्राम साबुत मसूर बांधिए और अपने ऊपर से एंटी क्लॉकवाइज 7 बार उसारी। सफाई कर्मचारी, वयोवृद्ध व्यक्ति जिनकी उम्र 60 साल से ज्यादा, उनको दान में दीजिएगा। कष्ट और परेशान से छुटकारा मिलेगा। नमन बात करते वृषभ राशि, बारहवें भाव में चंद्रमा और बारहवें भाव में चंद्रमा शुक्र और सूर्य के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। समय इस बात का संकेत दे रहा है, धुन धुन अपनी धुन पराई धुन में पाप न पुण्य। आज अपने लक्ष्य, अपने कार्य, अपने से मतलब रखिएगा। जहां आपने दूसरों के कार्य में टांग अड़ानी शुरू कर दी, आधी रोटी में दाल दी, बिना सोचे समझे किसी की मध्यस्थता करी, तो बिन, बिना बुलाए मेहमान की तरह समस्याएं आपके आसपास आ जाएगी। बचना बहुत जरूरी है। आज तथाकथित मित्रों से धोखा हो सकता है, धन की हानि है और विशेष कार्य को आज स्थगित रखना बहुत जरूरी है, अन्यथा नुकसान है। मानसिक तनाव भी है, लेन देन की समस्या का समाधान मिल नहीं पाएगा और परेशानी है। परिवार में किसी सदस्य का स्वास्थ्य भी प्रभावित हो सकता है। स्थिति आपके नियंत्रण से बाहर होगी, अपनों से आप सामंजस्य नहीं बिठा पाएंगे, व्यर्थ की गलतफहमियां होगी और कारोबार के क्षेत्र में बाधा और परेशानी का सामना करना पड़ेगा। युवा और विद्यार्थियों को आज के दिन विशेष सावधानी बरतनी होगी। क्या करें, कोई भी जल्दबाजी में निर्णय नहीं ले। क्या ना करें, रुकावट का आगे विवश नहीं हो, मजबूत रहे और सांस में कमी नहीं आने। शुभ अंक छह, शुभ रंग नीला, भाग्य आपके पक्ष में 35% ही लाभ का संकेत मिल रहा है। वृषभ राशि वालों, श्वेत कपड़ा लीजिएगा और श्वेत कपड़े में श्रद्धानुसार, श्रद्धानुसार रहर दाल, धुली रहर दाल बांधिए, अपने ऊपर से 7 बार उसारिए और किसी शिव मंदिर में चुपचाप रख के आ जाइए। नमन। और बात करते हैं मिथुन राशि की ग्यारहवें भाव में चंद्रमा और ग्यारहवें भाव में चंद्रमा शुक्र और सूर्य के नक्षत्रों में संचरण का समय उत्तम है। निज इच्छाओं की पूर्ति हो, अभिलाषाओं की पूर्ति हो, कैरियर हो, चाहे नौकरी हो, चाहे व्यवसाय हो, उन्नति के अच्छे अवसर मिलेंगे। एक से अधिक रोजगार के साधन उपलब्ध होंगे। आप बेरोजगार तो आपको रोजगार मिलेगा और आप नौकरी में हैं तो आपका प्रमोशन हो सकता है। आप उच्च प्रशासनिक अफसर हैं तो आपके ओहदों में ब-, ब-, बढ़ोतरी हो सकती है। राजनीतिक सफलता के अच्छे अवसर है। नए व्यवसाय के अनुबंध और यात्रा सफल होगी। घर में शुभ और मांगलिक कार्य संपन्न होंगे और उत्साह और उमंग बढ़ेगा। युवा और विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बड़ा शुभ है। माता पिता परिजनों के सहयोग से प्रसन्नता होगी। शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी।
अधिकारी वर्ग का विशेष सहयोग मिलेगा और कार्य में उन्नति और धन लाभ होगा। क्या करें? पारिवारिक कार्य में सम्मिलित हो, क्या ना करें? साझेदारी के कार्य में अनबन न हो, इसका प्रयास करिएगा। शुभ अंक एक, शुभ अंक हरा। भाग्य आपके पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत देने मिथुन राशि वालों, हरे वस्त्र में श्रद्धानुसार साबुत मूंग बांध दिए और किसी विधवा स्त्री को दान में दे दीजिएगा, कष्ट और परेशानी से छुटकारा मिलेगा। नमन बात करते हैं कर्क राशि, दसम भाव में चंद्रमा, दसम भाव में चंद्रमा सूर्य और शुक्र के नक्षत्रों में संचरण करा है। नक्षत्र करना लाभ, सफलता और खुशी का संकेत, वर्चस्व का संकेत दे। कार्यस्थल पर आपका नाम होगा, आपका यश होगा, कार्य आपकी पकड़ में होगा और आपकी कार्य कुशलता की वजह से बॉस आपसे प्रसन्न रहेंगे। स्वजनों का सहयोग सफलता में सहायक सिद्ध होगा। सूझबूझ सूझबूझ और परिश्रम से किया गया कार्य मेहनत धन लाभ देगा और योजना आपकी सफल रहेगी। व्यवसाय में वृद्धि के अच्छे अवसर मिलेंगे। स्वास्थ्य उत्तम और कार्यक्षमता का विकास होगा। आप युवा और विद्यार्थी हैं, अफसरों का अच्छा सहयोग मिलेगा। व्यवसाय में उन्नति के साथ धन कोष में वृद्धि होगी। कोई नया टेंडर, नया ऑर्डर भी मिलेगा, धन लाभ और सुख का सहयोग बनेगा और शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। क्या इच्छित कार्य को पूरा करिएगा, लेकिन अपने आसपास के वातावरण पर पैनी नजर रखना बहुत जरूरी है। क्या ना करें, धन और समय का दुरुपयोग ना करें। शुभ अंक नौ, शुभ रंग सफेद। भाग्य आपके पक्ष में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत दे रहे हैं। कर्क राशि वालों, आज सफेद कपड़े में श्रद्धानुसार अखंडित चावल बांधिएगा और अखंडित चावल बांधकर किसी गरीब निर्धन सुहागन महिला को दान में दीजिएगा, कष्ट और परेशानियां नहीं आएगी। नमनन बात करते हैं सिंह राशि की। नवम भाव में चंद्रमा और नवम भाव में चंद्रमा सूर्य और शुक्र के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। नक्षत्र करना पिछली परेशानी से मुक्ति का संकेत दे, काम बने, लेन देन के मसले हल, कारोबारी परेशानी से मुक्ति मिलेगी। पिता का पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा। बुजुर्ग लोगों के सहयोग से कैरियर, कारोबार, नौकरी में अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। रुके हुए धन की प्राप्ति, राजनीतिक वर्चस्व, धर्म कर्म में रुचि बढ़ेगी, संत सानिध्य का मौका मिलेगा। स्वपरिवासों से दुविधापूर्ण स्थिति समाप्त होगी, अनुकूल आश्वासन प्राप्त होंगे, मन प्रसन्न रहेगा, स्वजनों का सहयोग मिलेगा, ऋण संबंधी समस्या का समाधान होता नजर आएगा और यात्रा अनुकूल रहेगी। आप युवा हैं, विद्वान हैं, सकारात्मक वातावरण रहेगा, मन अनुकूल कॉलेज स्कूल में दाखिला होगा। सफलता के लिए अपनों से बड़ों का सम्मान बहुत जरूरी। कार्य क्षेत्र में पूर्ण नजर, क्या करें, समझौतावादी से कार्य संपन्न करें, क्या ना करें, आवश्यक सौदे के प्रति लापरवाही ना करें। शुभ अंक सात, शुभ रंग गोल्डन। भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत। सिंह राशि वालों, लाल वस्त्र में श्रद्धानुसार गेहूं बांधिए और किसी गरीब जरूरतमंद महिला को दान में दे दीजिएगा। नमन में बात करते हैं कन्या राशि, अष्टम भाव में चंद्रमा और अष्टम भाव में चंद्रमा सूर्य और केतु के नक्षत्रों में संचरण कर समय प्रतिकूलता का संकेत है। किसी विशेष कार्य में जल्दबाजी से मोटा नुकसान हो जाए। नौकरी, व्यवसाय, कामकाज में परिवर्तन धन हानि की चिंता उत्पन्न कर रहा है।
और कारोबार के क्षेत्र में अस्थिरता उत्पन्न होगी, बचना बहुत जरूरी। सरकारी अफसरों के साथ तालमेल बिठा के रखना बहुत जरूरी, अन्यथा धन हानि है। अपनों का सहयोग नहीं मिलेगा। खान पान के प्रति नियमित नहीं रहे तो स्वास्थ्य प्रतिकूल हो सकता है। विद्यार्थी और युवाओं को चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा। आशा के प्रतिकूल समाचार मिलेंगे, मन बड़ा बेचैन रहेगा और व्यवधान भी कार्य में उत्पन्न हो सकता है। क्या करें? अधूरे कार्यों को पूर्ण करने के लिए प्रयास करिए और परिवार को साथ लीजिए। क्या ना करें? कारोबारी यात्रा में आज लापरवाही ना करें। शुभ अंक पांच, शुभ रंग क्रीम, भाग्य आपके पक्ष में तीस परसेंट लाभ का संकेत दे रहे हैं कन्या राशि वालों। आज हरा पालक गाय को अपने हाथ से खिलाएगा, कष्ट कम आएगा। नमनन बात करते तुला राशि, सप्तम भाव में चंद्रमा। सप्तम भाव में चंद्रमा शुक्र और सूर्य के नक्षत्रों में संचरण करा। ग्रह गोचर शुभ, सितारे लाभ और सफलता के अच्छे संकेत दे। मनोकामना पूर्ण होगी, स्वास्थ्य और पुरुषार्थ बढ़ेगा, सामाजिक मान प्रतिष्ठा बढ़ेगी, नौकरी में उन्नति से धन लाभ होगा, भाई बंधुओं का सहयोग और उपहार की प्राप्ति होगी, भेंट की प्राप्ति भी होगी। उच्च शिक्षा के क्षेत्र में आप बहुत अच्छा प्रदर्शन करेंगे। साहस और पराक्रम से कैरियर, नौकरी, व्यवसाय के क्षेत्र में सफलता हासिल करेंगे। हाँ, थोड़ा सा रात्रि भ्रमण नहीं करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। विद्यार्थियों और युवाओं को इस बात पर ध्यान देना होगा। क्या करें? व्यवसाय की यात्रा संपन्न करने के लिए यदि आप तैयारी करें, कोई कारोबारी यात्रा करना चाहते हैं तो यात्रा में सावधानी अवश्य बरतें। क्या ना करें? कार्य में आज बेवजह फेरबदल ना करें। शुभ अंक नौ, शुभ रंग गुलाबी, भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत है। तुला राशि वालों, आज कन्या को, जो नौ वर्ष की कम उम्र की कन्या, उन्हें सफेद वस्त्र की पोशाक दान में देना बड़ा शुभ रहेगा। नमन। और बात करते हैं वृश्चिक राशि, छठे भाव में चंद्रमा। छठे भाव में चंद्रमा सूर्य और शुक्र के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। समस्याओं, शंकाओं, परेशानियों, कामकाज में उठापटक, व्यर्थ का भय, भ्रम, जो फॉल्स इल्यूजन्स है, फॉल्स इल्यूजन से थोड़ा सा छुटकारा मिलेगा। लेन देन की समस्याओं का निपटारा मिलेगा। कार्य स्थिति विशेष फलप्रद रहेगी। कारोबार में गति आएगी, धन लाभ होगा, आर्थिक लाभ का मार्ग प्रशस्त होगा, सुख और समृद्धि में वृद्धि होगी। लेकिन जो डंक मारने की आदत है ना, उससे आप बाहर नहीं आए तो आप ही का नुकसान है, किसी और का नहीं। आप विद्यार्थी और युवा हैं तो कैरियर, नौकरी, व्यवसाय और शिक्षा के क्षेत्र में आने वाली जो मार्ग में बाधाएं आ रही है, जो परेशानियां आ रही है, उससे छुटकारा मिलेगा और कला और कौशल के क्षेत्र में बौद्धिक प्रयासों से लाभ मिलेगा। यूनिवर्सिटी कॉलेज में सफलता मिलेगी। बस थोड़ा धैर्य और संयम से काम करें। क्या करें? जो आपने सोचा है उसे पूरा करने के लिए पूर्ण मेहनत और प्रयास करें। क्या ना करें? बेवजह शत्रुओं से ना उलझे। शुभ अंक छह, शुभ रंग मैरून, भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत रहे। वृश्चिक राशि वालों, आज लाल वस्त्र में गुड़ बांधिए, अपने से एंटी क्लॉकवाइज उसारिए और कहीं भी गौशाला में दान दे के आ जाइए। और बात करते हैं धनुराशि, पंचम भाव में चंद्रमा। पंचम भाव में चंद्रमा सूर्य और शुक्र के नक्षत्रों में संचरण करा। नक्षत्र गण इस बात का संकेत दे कि उठापटक, परेशानी, कष्ट में कमी आएगी। कैरियर, कारोबार, नौकरी में अपनों का साथ मिलेगा। राजनीतिक वर्चस्व बढ़ेगा। शेयर मार्केट, निजी संबंधों में और लर्निंग में अच्छे अवसर प्राप्त होंगे, लेकिन शेयर मार्केट में सलाहकारों की सलाह के बिना पूंजी निवेश नहीं करें। कार्य व्यवसाय में सुधार होगा, धन की आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी और कला के क्षेत्र में प्रोत्साहन मिलेगा। काफी हद तक आप अपने आप को एक अच्छे क्लेवर में पाएंगे। जबरदस्त प्रदर्शन, कार्य में प्रदर्शन करने का मौका मिलेगा, मित्रों और स्वजनों का सहयोग मिलेगा और मनोबल बढ़ेगा। क्या करें? कार्य संपन्न करिए, परिवार को साथ लेकर, अपनों को साथ लेकर। क्या ना करें, आज कोई भी कार्य पार्टनरशिप में प्रारंभ ना करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग पर्पल। भाग्य आपके पास में पचपन और साठ परसेंट लाभ का संकेत है। धनराशि वालों, पीले वस्त्र में साबुत हल्दी बांधिए और किसी सुहागन स्त्री को दान में दीजिएगा, कष्ट कमाएगा। नमनन बात करते हैं मकर राशि। चतुर्थ भाव में चंद्रमा और चतुर्थ भाव में चंद्रमा शुक्र और सूर्य के नक्षत्रों में संचरण करा। समय प्रतिकूल है। मन में अहंकार और ईर्ष्या का भाव बना बनाया काम बिगड़ जाएगा, तो ईर्ष्या और अहंकार से बचिएगा। काम करने वालों से आपसी मतभेद और तनाव देगा, इसलिए थोड़ा सा समझौतावादी नीति अपनाइए और अपना काम निकालने का प्रयास करिए। बाहरी व्यक्ति आपका फायदा उठा सकता है, आपकी बटरिंग करके बच के रहिएगा। पारिवारिक वातावरण, डोमेस्टिक एटमॉस्फेयर को अपने अनुकूल करने का प्रयास करें। जो पारिवारिक वातावरण है उसे अपने अनुकूल बनाने का प्रयास करें। उसके लिए उनकी आवश्यकताओं की ध्यान दीजिए, उनकी आवश्यकताओं के साथ साथ उनके विचारों को भी सुनने का प्रयास करिएगा। माता का स्वास्थ्य प्रतिकूल नहीं हो, डॉक्टर के तुरंत सलाह लें। किसी प्रिय मित्र से मनमुटाव की स्थिति बनने के कारण कार्य में उठापटक हो सकती। क्रोध पर नियंत्रण रखना बहुत जरूरी। अपने चारों ओर के कुटिल मित्रों से बचकर रहेंगे तो अच्छा रहेगा। शिक्षा के क्षेत्र में मेहनत करनी होगी। युवाओं को भी आज संयम का दामन पकड़ना होगा। क्या करें? विशेष कार्य में समझौतावादी नीति अपनाएं। क्या ना करें? धन का अपव्यय न करें। शुभ अंक पांच है, शुभ रंग पर्पल है। भाग्य केवल तीस परसेंट ही लाभ का संकेत दे रहा है। मकर राशि वालों, नीले वस्त्र में श्रद्धानुसार उड़द बांधिए और किसी शनि मंदिर में या पीपल के पेड़ के नीचे सूर्य उदय से पहले रख के आ जाइए। नमन बात करते हैं कुंभ राशि। तीसरे भाव में चंद्रमा, तीसरे भाव में चंद्रमा शुक्र और सूर्य के नक्षत्र में संचरण कराए। ग्रह गोचर शुभ और लाभ का संकेत दे। आकस्मिक रूप से कोई बड़ा कार्य संपन्न होगा, रुका हुआ धन प्राप्त होगा, स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, पारिवारिक और सामाजिक कार्य करने का अवसर मिलेगा और मान और प्रतिष्ठा बढ़ेंगी। लेन देन के मसले अच्छे रहेंगे। आवश्यकताओं की पूर्ति के साथ साथ नौकरी और व्यवसाय में आपका साख बढ़ेगी और समझौतावादी नीति से आपका वर्चस्व भी बढ़ेगा। साथ काम करने वाले लोगों का सहयोग मिलेगा। बस पारिवारिक सदस्यों से मिलजुल कर रहना बहुत जरूरी और उनकी सलाह को अनदेखा नहीं करेंगे तो सफलता में चार चांद लग जाएगा। क्या करें? स्वजनों की मदद करें। क्या ना करें? कार्य क्षेत्र में लापरवाही नहीं करें। शुभ अंक चार, शुभ रंग नीला, भाग्य आपके पक्ष में अस्सी परसेंट लाभ का संकेत है कुंभ राशि वालों।
नीले वस्त्र में चने की दान बांधी, चने देसी चने बांधिएगा, नीले वस्त्र में देसी चने बांधिए और किसी गरीब निर्धन जरूरतमंद सुहागन स्त्री को दान दीजिएगा, कष्ट और परेशानियों में कमी आएगी। नमन। और बात करते हैं मीन राशि, दूसरे भाव में चंद्रमा, दूसरे भाव में चंद्रमा शुक्र और सूर्य के नक्षत्र में संचरण करा। नक्षत्र गणना इस बात का संकेत है कि समय मध्यम है, जल्दबाजी से बचे, संयम और धैर्य से काम करे और बिना सोचे समझे आज पूंजी निवेश नहीं करे, व्यवसाय विस्तार नहीं करेंगे तो अच्छा रहेगा। पारिवारिक जिम्मेदारी पर ध्यान देना होगा, देना पड़ेगा। कामकाज नौकरी में भागदौड़ परिश्रम के बाद सफलता मिलेगी, लेकिन गुजारे लायक धन की प्राप्ति होगी। आशा अनुकूल कार्य संपन्न कराने के लिए परिवार का साथ बहुत जरूरी, इस बात पर आपको काम करना पड़ेगा। लेकिन शाम आते आते कुछ आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, परिवार का साथ मिलेगा, सामाजिक काम बनेगा और लेन देन के मसले भी ठीक रहेंगे। लेकिन फिर कहता हूँ, गला और आंख को लेकर लापरवाही नहीं बरतें। आप विद्यार्थी हैं, आप युवा हैं, पिछली संपूर्ण परेशानी से निवारण मिलेगा, व्यवसाय नौकरी में सफलता मिलेगी, चीर प्रतिष्ठित मनोअभिलाषाओं की पूर्ति होगी, लेकिन नैतिकता का दामन पकड़ना होगा। क्या करें? सत्य का वचन का पालन, अपने वचन का पालन करें। क्या ना करें? कारोबार के क्षेत्र में कोई जल्दबाजी ना करें। शुभ अंक सात, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत है। मीन राशि वालों पीले वस्त्र में श्रद्धानुसार चने की दाल बांधिए और सुबह सुबह किसी गरीब जरूरतमंद महिला को दान में दीजिएगा, कष्ट कम आएगा। न मना। ये था बारह के बारह राशियों का राशि पर जो नक्षत्र गणनाओं के आधार पर था। पुनः मेरा निवेदन, न भय न भ्रम न भ्रांति न विवाद न तर्क, कोई वाद विवाद नहीं। सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपके पास था, आपके पास है और आप ही के पास रहेगा। मानो न मानो ये आपकी मर्जी, मेरा कोई दबाव नहीं है, न माना है। बहुत मित्र के सब कड़ी मेहनत करते हैं, कठिन प्रयास करते हैं, संघर्ष करते हैं, लेकिन कार्य सफलता हाथ नहीं लगी। ये अद्भुत उपाय है और ये उपाय आपके लिए वरदान साबित होगा। हर रोज एक रोटी और शक्कर का चूरमा बढ़ा दी, छोटे छोटे टुकड़े का चूरमा बने, इसे जहाँ चींटियां रहती ना उनके बिल के आसपास डाल दी और लगातार चालीस दिन डालिएगा, खुशखबरी मिलेगी, न मना रहे। और बात करते हैं नुस्खों की। यदि खट्टी डकारें आ रही हो, पानी में केवल आधा चम्मच नींबू का रस मिलाइए और दस बूंद लहसुन निचोड़ दीजिए और शीप शीप करके पी जाइए, तबीयत ठीक हो जाएगी। ओम नमो नारायण। फिर दर्शकों और मित्रों और साथियों, एक प्रयास है मेरा, दबाव नहीं, मानो न मानो आपकी मर्जी। हाँ, कोई भूल हो गई हो तो दोनों हाथ जोड़कर क्षमा प्रार्थी हूँ। आप सुखी रहे, आप स्वस्थ रहे, समृद्धिशील रहे। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। ओम नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है।
मनुष्य हूं और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहें, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं। ऐसा हृदय से आया, लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग बीस से पच्चीस पचास लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में इक्कीस सौ रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उसे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है। लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।